95 प्रतिशत लोग अपनी अनूठी प्रतिभा को जाने बिना जीते हैं और मर जाते हैं। लोग कन्फ्यूज हो गए हैं क्योंकि बुन्यादी चीजें नहीं संभाली गई हैं। आपको बस काबिलियत बढ़ानी होगी। आप हर स्थिती में जान जाएंगे कि क्या करना है। आप अपनी वुद्धी और ख्षमता के अनुसार बहतरीन चीजें कर पाएंगे। कुछ हफ़ते पहले हारवर्ड बिजनस स्कूल के डीन ने मुझसे कहा हम लीडर्शिप की बाते कर रहे थे। और वे एक प्रमुक बिजनस स्कूल के डीन के रूप में अपनी फिलोसफी बता रहे थे। वे बोले मेरा तरीका है जानना, कुछ करना, वहां होना, कुछ वास्तविक ज्यान होना और विश्यशग्यता के हिसाब से काम करना और हर दिन उसी धरह जीना। और मुझे लगता है कि सद्गुरू की यात्रा की सबसे जबरदस्त चीज यही रही है। उनके द्वारा किये गए काम। आपने वहां कुछ कारिक्रम देखे। पर शायद आप कुछ चीजे बता सकें जो आप दुनिया में चला रहे हैं। क्योंकि ये सिर्फ आकर बाते करने, मिलने और फिलोसोफी देने के बारे में नहीं है। ये वाकई कुछ करने की बात है। हमें दुनिया भर में चल रहे हैं आपके कामों के बारे में बताएं। कि आप उन्हें कैसे करवाते हैं। जब हम कहते हैं होना, तो हम अपने अस्तित्व की मूल प्रकृती के बारे में बात कर रहे हैं। हमारे अस्तित्व की क्वालिटी से, हमारे बोध की क्वालिटी तै होती है। और हमारी बोध की quality से ये तय होता है कि हम क्या जानते हैं और क्या नहीं जानते हैं हमारे काम इसका नतीजा है इसे उल्टा कर दें तो ये ऐसा होगा फल, पेड, जड, मिट्टी पर फल ऐसे नहीं लगते मिट्टी, जड, पेड और फिर फल इसे उल्ट देने से आप जबरदस्ती कुछ पा सकते हैं पर आपको नुकसान भी होगा आज मैं भारत और पूरी दुनिया के कई बिजनेस लीडर्स के साथ काम कर रहा हूँ मैं इसे आमधारना नहीं बनाना चाहता लेकिन मैं कहूंगा कि उनमें से कम से कम 60-70 प्रतिशत लोग 45 की उम्र पहुँचने तक कई रूपों में वे गंभीर तरीके से डैमेज हो जाते हैं या तो वे भावनात्मक रूप से परिशान हो जाते हैं क्योंकि उनके काम वैसे हैं या कई लोग बहुत सी शारिरिक बीमारियों से पीड़े थें जो कि उनके हिसाब से उनके काम का एक स्वाभाविक नतीजा है क्योंकि वे चीजें जबरदस्ती कर रहे हैं अगर आप कुदरत के नियम नहीं समझते कि जीवन कैसे खिलता है आप पेड़ से पहले फल चाहेंगे तो जाहिर है आपको चीजों के साथ जबरदस्ती करनी पड़ेगी जबरदस्ती का तरीका अपनाने से एक चीज हासिल हो सकती है पर बाकी चीजें बिगड़ जाएंगी दुनिया के सबसे समरिद सबसे अमीर समाज हर जगा सिर्फ यही नहीं इससे गुजर रहे हैं वे समरिद हो चुके हैं पर व्यक्तिकत जीवन में या समाज में या देश में समरिद्धी पाने का मूल विचार यही है कि उससे हम अलग-अलग तरह का पोशन और जीवन शैलियां चुन पाएं इसलिए मनुष्य समरिद्धी की तलाश करता है ताकि हम पोशन और जीवन शैलिय खुद चुन सकें अब अगर आप लोगों का जीवन देखें तो ये चीजें चुन कर वे खुश नहीं है ये चुनाव उन्हें परिशान कर रहे है लोग नहीं जानते कि क्या खाएं क्या करें क्योंकि हमने बुनियादी चीजें नहीं संभाली हैं हम रेस में शामिल तो होना चाहते हैं पर रेस की मशीन नहीं बनना चाहते हम बस जीतना चाहते हैं जीतने की इच्छा से जीत नहीं मिलती जीतना कौन नहीं चाहता सभी चाहते हैं पर अंत में काबलियत ही जीतती है तो चाहे स्कूल में हूँ या कॉलेज में या पेशेवर महौल में हम अपनी क्षमता को बढ़ाने के बजाए अपनी इच्छाएं बढ़ा रहे हैं जिसे हम महत्वा कांक्षा या लक्ष बनाना चाहते हैं आप अपनी क्षमता बढ़ाए बिना इच्छा बढ़ा रहे हैं या आप अपनी एक शमता तो बढ़ा रहे हैं, पर इच्छा ज्यादा बड़ी है। नहीं आपको बस ख्षमता बढ़ानी होगी। आप जो कर सकते हैं, वो शायद आपकी इच्छा से परे हो। या शायद उससे कम, हम नहीं जानते। पर अपनी ख्षमता बढ़ाए बिना आप अपनी इच्छा बढ़ाना चाहते हैं, जिससे अच्छा प्रदर्शन करने पर गएर जरूरी तनाव पैदा होता है। देखिए क्या हालत है। आप अपनी खुशाली भूगत रहे हैं, इसे माफ नहीं किया जा सकता। क्योंकि हमारी खुशाली इस धर्ती पर मौजूद हर दूसरे प्राणी को एक बड़ा नुकसान और दर्द दे कर आ रही है। और हम इसे भुगत रहे हैं, बस इसी लिए कि हम घोड़े से पहले गाड़ी लगा रहे हैं। तो होना अंतिम चीज नहीं हो सकती। कुछ करना, जानना और होना नहीं नहीं। होना पहली चीज है। अगर आप होना नहीं जानते, तो आपको हर जगा कश्ट होगा। अगर आप होना जानते हैं, तो चाहे आप सैन फ्रांसिसको में काम करें या मंगल ग्रह पर, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप जहां भी हों, आप काम कर पाएंगे. कौन सा काम? आप अपनी बुद्धी और क्षमता के हिसाब से काम करेंगे. आप बस यही कर सकते हैं. अपने जीवन में, अगर हम वो नहीं करते, जो हम नहीं कर सकते, तो ये कोई समस्या नहीं है. लेकिन अगर हम वो नहीं करते, जो हम कर सकते हैं, तो हम एक अभागा जीवन हैं. हम बस यहीं चाहते हैं, कि अपने जीवन में वो काम ज़रूर करें, जो हम कर सकते हैं. पर जब आप ये गैर जरूरी, फालतू का तनाव पैदा कर लेते हैं, कि आपकी इच्छाएं आपकी क्षमता से बड़ी हैं, क्षमताएं बढ़ाएं बिना, पूरा ध्यान देकर क्षमता को बढ़ाने की बजाए, हम इच्छाएं बढ़ा रहे हैं, जिससे तनाव की स्थिती पैदा हो रही है. तनाव होने से आपकी काबलियत घड़ती है न कि बढ़ती है. धर्ती की कोई भी मशीन बहतरीन काम तभी करेगी, जब टकराव नहीं होगा. जिस मशीन में टकराव कम से कम है, वो मशीन बहतरीन है. यही इनसानी शरीर पर भी लागू होता है. अगर ये कम से कम टकराव के साथ काम करें, तो ये बहतरीन काम करेगा. शायद आप दूसरों जैसे बन न पाएं. पर आप अपने चरम पर होंगे. यही सब कुछ है. और हर इनसान में प्रतिभा मौजूद है. पर मैं कहूँगा कि जैसी स्कूली शिक्षा हम दुनिया भर में हर जगा दे रहे हैं, और जैसे हम जी रहे हैं, मैं कहूँगा कि 90 प्रतिशत लोग अपनी अनूठी प्रतिभा को जाने बिना जीते हैं और मर जाते हैं. बस 2-5 प्रतिशत्ट रोग ही अपनी काबलियत जान पाते हैं बाकी लोग वही काम करते हैं जो दूसरे कर रहे हैं वे वही करना चाहते हैं वे उसे उनसे बहतर करना चाहते हैं उनके लिए यही खुश़्ाली है इसी लिए इंसानी प्रतिभा बहुत बड़ी मात्रा में खो रही है और ये धर्ती पर सबसे बड़ा आपराद है कि मानव प्रतिभा खत्म हो रही है क्योंकि सभी लोग वही काम करके दूसरों से उपर रहना चाहते हैं ये दुनिया में जीने का एक बचकाना तरीका है दुर्भाग्य से हर जगा यही हो रहा है हम छोटे पैमाने पर कुछ अलग कर रहे हैं बड़े पैमाने पर स्कूली शिक्षा और पेशेवर मांग सब इसी तरह से है हम एक धेर में बैठ कर उस धेर में सबसे उपर होना चाहते हैं ये जीने का एक क्रूर तरीका है सबसे उपर पहुँचकर आपको दुख होगा और वहाँ ना पहुँचकर भी दुख होगा स्थास भाषण समयघने कर दो भी जचेम कर एक का एक का तर में समयख वहाँ अभी कर दό girlfriend कर दो कर दो कर दो